हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी लेना चाहते हैं एक 7-SEATER कार भारतीय कार बाजार में और जानना चाहते हैं कि कौन सी न्यू कार्स भारतीय कार बाजार में जल्द लॉन्च होने की तैयारी कर रही है 7 सीटिंग कैपेसिटी के साथ, तो वीडियो सिर्फ आपके लिए ही बनी हुई है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको top 10 upcoming cars in 7-seater पूरी इंफॉर्मेशन देने वाले हैं, जो कि आने वाले कुछ ही महीनों में भारतीय कार बाजार में आपको देखने को मिलने वाली है। अगर आप इन कारों की कंप्लीट इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं, यानी कि इनके mileage, specification, interior, exterior, price, launch date, तो वीडियो सिर्फ आपके लिए ही बनी हुई है। वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं और बात करते हैं लिस्ट की नंबर टेंथ कार की, तो वो है निसान एक्सट्रेल। जी हाँ दोस्तों, निसान एक्सट्रेल एक क्रॉसओवर 7-SEATER एसयूवी है जो कि भारतीय कार बाजार में आपको काफी जल्दी देखने को मिलने वाली है। निसान एक्सट्रेल की खास बात यह है कि ये काफी ज्यादा प्रीमियम और काफी अल्ट्रा लग्जरी फीचर्स के साथ आने वाली है। वहीं इस गाड़ी आपको हाइब्रिड इंजन के साथ देख, साथ देखने को मिलेगी, जिससे इस गाड़ी का जो माइलेज है वो आपको काफी ज्यादा देखने को मिलने वाला है कंपेरेटिवली अदर इसकी सेगमेंट की कारों से। ये गाड़ी कंपीट करने वाली है Innova Hycross, MG Hector plus, Maruti Suzuki Invicto जैसी कारों को। वहीं इस गाड़ी को कंपनी ने ऑटो एक्सपो भी शोकास किया था। इस गाड़ी के इस गाड़ी के ओवरऑल डिजाइन की बात करें तो इसका डिजाइन रगेड बॉक्सी डिजाइन रहने वाला है। ये प्रॉपर एसयूवी की फील आपको देगी। इसमें आपको 1.5 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा, उसी के साथ 1.5 लीटर हाइब्रिड पेट्रोल इंजन मिलने वाला है। फोर व्हील ड्राइव कॉन्फ़िगरेशन के साथ आएगी। इंटीरियर भी इसका काफी अमेजिंग रहेगा, जो कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते होंगे। उसमें आपको 10 इंटीरियर मिलने वाला, फुल लेदर टच देखने को मिलेगा, बिग पैनोरामिक सनरूफ और काफी सारे अट्रैक्टिव फीचर्स इस गाड़ी में आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें नंबर नाइन्थ कार की, तो वो है मारुति की XL7। जी हाँ दोस्तों, मारुति XL7 भी भारतीय कार बाजार में जल्दी लॉन्च होने की तैयारी कर रही है। बता दें कि ये गाड़ी काफी ज्यादा एक अल्ट्रा लग्जरी रहने वाली है, जो कि आपको मारुति की अदर कारों से काफी लग्जरी फील देगी। इसकी जो सिबलिंग कार आती है XL6, अगर उसको भी आप रियर से, एक्सटीरियर से, इंटीरियर से देखेंगे तो काफी ज्यादा एक लग्जरी फील देती है। जी हाँ दोस्तों, इस और ये XL6 जो कार है उसका एक 7-SEATER वर्जन जिसे कंपनी इंटरनेशनल मार्केट में बेचती है, लेकिन इंडियन मार्केट में जल्दी इसे कंपनी उतारने वाली है। इसकी प्राइसिंग लगभग 8 से 9 लाख के आसपास स्टार्ट होगी। वहीं ये 1.5 लीटर K15C petrol engine के साथ आने वाली है, जिसमें 101 bhp की पावर और 180 एनएम का टॉर्क मिलेगा। इसके इंटीरियर में आपको ventilate seats, touch screen infotainment system, wireless Android Auto, Apple CarPlay, wireless charging, dual zone automatic climate control, AC जैसे काफी फीचर्स मिलने वाले हैं। गाड़ी जल्दी भारतीय कार बाजार में लॉन्च होगी, यानी कि गाड़ी नवंबर तक भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली गाड़ी की, तो वो है Tata Harrier and Tata Safari new generation. जी हाँ दोस्तों, इन दोनों ही कारों को कंपनी ने रिवील कर दिया, लेकिन अभी तक इनकी लॉन्चिंग नहीं हुई है। बता दें कि इनकी लॉन्चिंग जल्दी भारतीय कार बाजार में कंपनी करने वाली है, जो कि एक अल्ट्रा लग्जरी कार रहने वाली है। दोनों ही गाड़ी, दोनों की गाड़ियों की आपने जो वीडियो देख सकते हैं, इसमें इनका एक्सटीरियर इंटीरियर कंपनी ने एक नेक्स्ट लेवल बनाया है। इनका जो मेजर कंपटीशन था महिंद्रा XUV 700, उनको इन कारों ने बीट कर दिया है। इसमें आपको रेंज रोवर लेवल के फीचर्स इस गाड़ी में कंपनी ने इंट्रोड्यूस कर दिए हैं। वही इंजन इसमें 2.0 लीटर क्रायोटेक इंजन मिलने वाला है। वही गाड़ी काफ़ी सारे new new colour options, new new editions के साथ भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जाने वाली है और जल्द ही आपको इसकी मीडिया की जो रिव्यूज है वो यूट्यूब पे देखने को मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, इसकी जो प्राइसिंग आप मान सकते हैं टाटा हैरियर की 14 लाख से स्टार्ट हो सकती है, वहीं टाटा सफारी की 16 लाख से स्टार्ट हो सकती है और 15 अक्टूबर तक इसे भारतीय कार बाजार में कंपनी उतार सकती है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली 7-seater कार की तो वो है किया टेलुराइड। जी हाँ दोस्तों, किया टेलुराइड भी काफी समय से भारतीय कार बाजार में लॉन्च होने की तैयारी कर रही है। ये एक 7 seater full size SUV रहने वाली है जो भी जो कि एम फॉर्च्यूनर और एम जी ग्लोस्टर जैसी कारों को कम्पीट करेगी। इसके लुक्स काफी ज्यादा प्रीमियम और अल्ट्रा लग्जरी फीचर्स के साथ ये गाड़ी आती है। इंटरनेशनल मार्केट की one of the most selling car आप इसे कह सकते हैं। किया कि इसमें आपको टाइगर नोज ग्रिल देखने को मिलने वाली, न्यू लाइटिंग सेटअप मिलने वाला। वहीं इसमें आपको 3.8 लीटर पेट्रोल इंजन मिलेगा जो कि 291 bhp का और 354 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। वही 8 स्पीड टॉर्क कन्वर्टर के साथ आएगी। वही फोर बाई फोर कॉन्फ़िगरेशन के साथ गाड़ी आने वाली है। इसकी प्राइसिंग आप मान सकते हैं लगभग 35 लाख के आसपास रह सकती है। वही फीचर्स भी इसमें काफी तगड़े मिलेंगे, जिसमें मेजर इसमें आपको डुअल सनरूफ देखने को मिलने वाला है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली गाड़ी की तो वो है Hyundai Stargazer। जी हाँ दोस्तों, Hyundai Stargazer भी भारतीय कार बाजार में जल्दी लॉन्च होने की तैयारी कर रही है। बता दें कि ये एक 7 सीटर MPV है, वही इंटरनेशनल मार्केट में कंपनी से बेचती है। ये कम्पीट करने वाली एक्सएल सिक्स और एर्टिगा जैसी कारों को। वही इसमें आपको 1.5 litre naturally aspirated petrol engine मिलेगा जो कि 113 bhp की और 145 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगी। इस 6 स्पीड एमटी ट्रांसमिशन के साथ आने वाली है। वही इसमें आपको 360 degree camera, ADAS, EBD, ABS, 6 airbag, 7 touch infotainment system, fully digital instrumental cluster, Creta style steering wheel, dual zone automatic climate control मिलेगा। उसी के साथ सनरूफ, वायरलेस चार्जिंग और लेदर सीट्स मिलने वाली है। प्राइसिंग 10 लाख के आसपास रहेगी। वही दिसंबर 2023 तक कंपनी इसे भी लॉन्च कर सकती है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली गाड़ी की तो वो है टोयोटा रश। जी हाँ दोस्तों, टोयोटा रश नाम से एक न्यू कार भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जाएगी जो कि 7 सीटर MPV रह सकती है। ये बेसिकली एक्सएल सिक्स और एर्टिगा वाले सेगमेंट में ही लॉन्च की जाएगी। वहीं इसमें आपको 1.5 litre 4 cylinder naturally aspirated petrol engine मिलेगा जो कि 103 bhp की पावर और 138 एनएम का टॉर्क ये गाड़ी जनरेट करेगी। ये 7 inch touch screen system, semi digital instrumental cluster, wireless charging, automatic climate control, 360 degree camera, front and rear parking sensors के साथ ये गाड़ी आएगी। वहीं इसमें आपको 6 airbags, ABS, EBD traction control मिलेगा। गाड़ी काफी ज्यादा प्रीमियम और अपीलिंग रहने वाली है। वहीं ये गाड़ी वो जनवरी 2024 तक भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली गाड़ी की तो वो है वो है फोर्स गुरखा 5 डोर। जी हाँ दोस्तों, फोर्स गुरखा 5 डोर भी एक 7 सीटर ऑप्शन के साथ भारतीय कार बाजार में जल्दी लॉन्च की जाने वाली है। इसे टेस्टिंग के दौरान हाल ही में स्पोर्ट किया गया, जिसकी इमेज आपने स्क्रीन पर देख ही सकते होंगे। इसकी प्राइसिंग 16 लाख के आसपास रहेगी। वही ये one of the most premium car रह सकती है, वही मोस्ट अपीलिंग और काफी तगड़ी फोर बाय फोर एसयूवी रह सकती है काफी कम प्राइस में। इसमें आपको काफी बड़ा इंजन मिलेगा जो कि 2.6 लीटर डीजल इंजन रहेगा, जो कि 90 bhp की पावर, 250 एनएम का टॉर्क ये गाड़ी जनरेट करेगी। इसके लुक्स भी आपको काफी बल्कि देखने को मिलने वाले हैं।
वहीं 7-SEATER ऑप्शन के साथ ये काफी ज्यादा एक जस्टिफाइड और काफी एक रिलायबल और यूजफुल कार रह सकती है जिनको एक फोर बाय फोर कार चाहिए। वहीं इसमें आपको updated new cabin, 5 airbags देखने को मिलेंगे। वहीं ये 2023 नवंबर तक भारतीय कार बाजार में उतारी जा सकती है। लिस्ट में आगे बढ़ते हुए बात करें अगली गाड़ी की तो वो है नेक्स्ट जनरेशन टोयोटा फॉर्च्यूनर। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट जनरेशन टोयोटा फॉर्च्यूनर भी भारतीय कार बाजार में जल्दी कंपनी उतारने वाली है। इसमें आपको न्यू बोल्ड लुक देखने को मिलने वाला है, यानी कि ये एक पूरा ही न्यू जनरेशन रहेगा जिसमें आपको मेजर चेंजेस देखने को मिलेंगे। जैसे कि फ्रंट में आपको बड़ी मैसिव ग्रिल देखने को मिलेगी, न्यू लाइटिंग सेटअप मिलेगा, वहीं बम्पर की डिजाइन भी कंपनी चेंज करेगी। साइड पोर्शन से भी गाड़ी काफी इंप्रूव रहेगी और गाड़ी में आपको काफी तगड़े लुक्स मिलेंगे साइड पोर्शन से। वहीं काफी बड़े 17 टू 19 इंचेस के एलो व्हील्स इस गाड़ी में मिल सकते हैं। रियर में भी आपको टेल लैंप और टेल गेट डिजाइन चेंज देखने को मिलने वाली है। इसकी प्राइसिंग 40 लाख के आसपास रहेगी। वहीं इसके इंजन में आपको 2.8 लीटर हाइब्रिड पेट्रोल इंजन मिलेगा, वहीं 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन, हाइब्रिड डीजल इंजन मिलेगा, वहीं 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलने वाला है।
engine, हाइब्रिड डीजल इंजन मिलेगा, वही 2.7 लीटर का पेट्रोल इंजन मिलने वाला है। ये मैनुअल ईसीवीटी प्लस डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है।
ये मैनुअल ईसीवीटी प्लस डीसीटी ट्रांसमिशन के साथ भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है।
इसमें आपको 15 टू 16 के एमपीएल का माइलेज मिलेगा।
इसमें आपको 15 टू 16 के एमपीएल का माइलेज मिलेगा।
फीचर में आपको सनरूफ, हेड्स अप डिस्प्ले, new infotainment system, new colour TFT screen, ADAS की technology मिलेगी।
फीचर में आपको sunroof, heads up display, new infotainment system, new colour TFT screen, ADAS की टेक्नोलॉजी मिलेगी।
वहीं ये जनवरी 2024 तक भारतीय कार बाजार में उतारी जाएगी।
वहीं ये जनवरी 2024 तक भारतीय कार बाजार में उतारी जाएगी और गाड़ी काफी ज्यादा प्रीमियम और अपीलिंग रह सकती है।
और गाड़ी काफी ज्यादा प्रीमियम और अपीलिंग रह सकती है। लिस्ट में अगली गाड़ी की बात करें तो वो है Hyundai Santa Fe।
लिस्ट में अगली गाड़ी की बात करें तो वो है Hyundai Santa Fe।
जी हाँ दोस्तों, Hyundai Santa Fe भारतीय कार बाजार में जल्दी लॉन्च की जा सकती है।
जी हाँ दोस्तों, Hyundai Santa Fe भारतीय कार बाजार में जल्दी लॉन्च की जा सकती है।
इसकी प्राइसिंग 20 से 25 लाख रुपए के आसपास रहेगी।
इसकी प्राइसिंग 20 से 25 लाख रुपए के आसपास रहेगी।
वहीं ये एक प्रीमियम सेगमेंट की एक 7-SEATER कार रहने वाली है।
वहीं ये एक प्रीमियम सेगमेंट की एक 7-SEATER कार रहने वाली है।
इसे इंटरनेशनल मार्केट में कंपनी ने हाल ही में लॉन्च किया था।
इसे इंटरनेशनल मार्केट में कंपनी ने हाल ही में लॉन्च किया था।
बता दें कि ये बॉक्सी डिजाइन के साथ रहेगी।
बता दें कि ये बॉक्सी डिजाइन के साथ रहेगी, न्यू इंटीरियर देखने को मिलने वाला है।
वहीं इसमें आपको न्यू एक्सटीरियर और न्यू इसमें आपको न्यू एक्सटीरियर और न्यू इंटीरियर देखने को मिलने वाला है।
वहीं ये गाड़ी काफी समय पहले भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती थी, लेकिन कंपनी ने इसे डिसकंटिन्यूड कर दिया था।
वहीं ये गाड़ी काफी समय पहले भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती थी, लेकिन कंपनी ने इसे डिसकंटिन्यूड कर दिया था।
इसमें आपको एस शेप एलईडी डीआरएल्स, जो कि आजकल Hyundai की एक काफी ज्यादा आप कह सकते हैं कि एक काफी ज्यादा आप कह सकते हैं कि सिग्नेचर एलईडी डीआरएल्स रहने वाली है, वो इसमें भी आपको देखने को मिलेगी।
इसमें आपको एस शेप एलईडी डीआरएल्स, जो कि आजकल Hyundai की सिग्नेचर एलईडी डीआरएल्स रहने वाली है, वो इसमें भी आपको देखने को मिलेगी। वहीं इसमें आपको 1.6 लीटर हाइब्रिड पेट्रोल इंजन मिलेगा, 6 manual सीवीटी ईसीवी ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी आएगी।
वहीं इसमें आपको 1.6 hybrid petrol engine मिलेगा, मैनुअल सीवीटी ईसीवी ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी आएगी।
वहीं इसमें आपको कंप्लीट लेदर इंटीरियर मिलने वाला, इसका interior one of the most premium interior रहेगा।
वहीं इसमें आपको complete leather interior मिलने वाला, इसका इंटीरियर इस बजट में।
One of the most premium interior रहेगा इस बजट में।
वहीं ये इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ, बिग टच infotainment system, big instrumental cluster और big driver display मिलने वाली है।
वहीं ये इसमें आपको panoramic sunroof, big touch infotainment system, big instrumental cluster और बिग ड्राइवर डिस्प्ले मिलने वाली है।
ये मार्च 2024 तक भारतीय कार बाजार में उतारी जा सकती है।
ये मार्च 2024 तक भारतीय कार बाजार में उतारी जा सकती है।
तो बस यही कुछ कारें थी जो कि भारतीय कार बाजार में 7 सीट कैपेसिटी के साथ भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है।
तो बस यही कुछ कारें थी जो कि भारतीय कार बाजार में 7 सीट कैपेसिटी के साथ भारतीय कार बाजार में लॉन्च की जा सकती है।
होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।
होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।
ऐसे ही न्यू न्यू वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
ऐसे ही न्यू न्यू वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हम मिलते हैं आपको न्यू वीडियो के साथ जल्दी। Thank you, have a nice day.
हम मिलते हैं आपको न्यू वीडियो।